Mutual fund की कई कैटेगरीज हैं और सभी कैटेगरीज की अपनी विशेषताएँ हैं और अपनी इंपॉर्टेंस है। इन सभी फंड्स में से कौन से फंड्स रहेंगे आपके लिए सूटेबल, ये जानना बहुत ज़रूरी है। तो आपके प्रश्नों के माध्यम से मैं कोशिश करता हूँ कि आपको आपके सवालों के जवाब तो दिए ही जाएं और साथ ही जितनी हो सके अधिक से अधिक इंफॉर्मेशन आपके साथ शेयर की जाए। नमस्कार, मैं हूं Pankaj Mathpal और आज इस video में मैं दूंगा आपके कुछ सवालों के जवाब। तो पहला सवाल जो मैं ले रहा हूं ये पूछा है ब्रजेश वाजपेयी ने। ब्रजेश जी, आपने बताया है कि आ, आपने 20 साल के लिए investment की शुरुआत की है, यानी कि अपने SIP शुरू की थी 2020 में और आपका investment होराइजन है 20 इयर्स का। और साथ में आपने ये भी कहा है कि हर गिरावट में आप टॉपअप भी करते हैं। आपके पास है पराग पारिख फ्लेक्सी कैप फंड जिसमें 2500 पर मंथ की SIP है। क्वांट एक्टिव फंड जो कि एक मल्टी कैप फंड है उसमें 2500, मिरे एसेट मिड कैप फंड में 2500 और एक्सिस SmallCap फंड में 2500। और टेन परसेंट हर साल आप आप कह रहे हैं कि आप investment को बढ़ाते रहते हैं और टारगेट है दो करोड़ आपका। और जानना चाहते हैं कि पोर्टफोलियो कैसा है। पोर्टफोलियो बहुत बढ़िया है, आपने अच्छा investment किया हुआ है और हालांकि लार्ज कैप फंड अलग से नहीं है, बट फ्लेक्सी कैप फंड के जरिए आपका निवेश है लार्ज कैप में और बाकी mid cap small cap fund आपके पास हैं, मल्टी कैप भी है, बिल्कुल अच्छे फंड्स हैं, अच्छा एलोकेशन है। आप इसके साथ लॉन्ग टर्म के लिए बने रहिए। और आपने कहा कि बीच बीच में टॉपअप करते रहते हैं, वो तो मुझे नहीं पता कितना अमाउंट टॉपअप किया हुआ है, कितना है और कितना अमाउंट अब तक बन गया है। बट मैं सिंपली यदि ये कैलकुलेट करूं कि ten thousand rupees per month, ten percent का स्टेप अप और ट्वेंटी ईयर्स का investment होराइजन, तो देखते हैं कितना पैसा बनता है। तो ट्वेल्व परसेंट के सी ए जी आर पर तो ट्वेंटी ईयर्स का investment horizon ten thousand rupees per month, twelve percent का सी ए जी आर और टेन परसेंट से आप कर रहे हैं स्टेप अप, तो ये अमाउंट निकल कर आ रहा है one lakh eighty six thousand thirty one thousand rupees. तो आप दो करोड़ के काफ़ी नज़दीक हैं और मुझे उम्मीद है इतने लंबे समय में आपको बारह नहीं उससे ज़्यादा रिटर्न मिलेंगे, यानी कि बारह परसेंट नहीं उससे ज़्यादा मिल पाएंगे। तो ऐसे में डेफिनेटली दो करोड़ रुपये आप इकट्ठा कर सकते हैं, ऐसी उम्मीद हम कर सकते हैं। बट प्रॉब्लम यह है कि बीस साल के बाद दो करोड़ की जो वैल्यू है वो दो करोड़ नहीं रहेगी बल्कि बहुत कम हो जाएगी। मैं अगर छः परसेंट का भी इन्फ्लेशन लेकर चलता हूँ तो ये जो अमाउंट है आपका वो ट्वेंटी ईयर्स के बाद बीस करोड़ की वैल्यू आज के लगभग सिक्सटी टू लाख के आसपास रहेगी। तो इसके लिए मेरी सलाह है आपको कि आप जितना हो सके investment को बढ़ाते रहें। आप कह भी रहे हैं कि आप समय-समय पर टॉपअप करते रहते हैं और ये बहुत ही ज़रूरी है। अब लेते हैं अगला सवाल जो पूछा है आशिम काकोटी ने।
आशिम जी, आपने बताया है कि आप डेर गांव आसाम के रहने वाले हैं और आप मेरा चैनल रेगुलरली देखते हैं, ये बहुत ही अच्छी बात है। और आपके पास कुछ फंड्स हैं, Nippon India small cap, Nippon India growth fund, ये मल्टी कैप फंड है, H D F C flexi cap fund, और इन सब स्कीम में आप two thousand per month invest करते हैं। S B I small cap fund, अच्छा आपने यहाँ पे लिखा है कि H D F C flexi cap fund के आगे लिखा है टू थाउजेंड पर मंथ, तो शायद तीनों में करते होंगे, हाँ ईच लिखा है आपने। और S B I small cap fund, Mirae asset emerging blue chip fund and Parag Parikh flexi cap fund में वन थाउजेंड पर मंथ। तो तीन स्कीम में आप कर रहे हैं टू थाउजेंड पर मंथ और तीन स्कीम में आप इन्वेस्ट कर रहे हैं वन थाउजेंड पर मंथ। और इस वक्त पर आपके पास 17.50 लाख रुपीज़ इकट्ठा हो गए हैं। टारगेट है आपका दो करोड़ का बाय द ईयर 2043। और फिर आप SWP करेंगे 1.20 लाख, एक लाख बीस हज़ार पर मंथ आप विड्रॉ करेंगे। तो आप सही डायरेक्शन में हैं या नहीं हैं ये आप जानना चाहते हैं। पहले देखते हैं कि दो हज़ार तैंतालीस इन टू थाउजेंड फोर्टी थ्री तक आपके पास टू करोड़ रुपीज़ इकट्ठा हो पाएंगे या नहीं हो पाएंगे। तो nine thousand rupees per month आप इन्वेस्ट करेंगे बीस साल के लिए और ट्वेल्व परसेंट का सी ए जी आर मैं एज्यूम कर रहा हूँ यहाँ पर। और आपने क्योंकि seventeen lakh fifty thousand already इकट्ठा कर लिए हैं तो नेक्स्ट ट्वेंटी ईयर्स में यदि हम बात करें कि हम 2024 की शुरुआत में हैं और 43 के एंड तक हम कैलकुलेट करें तो 20 साल में two crore fifty one lakh fifty nine thousand यानी कि करीब करीब two crore fifty two lakh rupees इकट्ठा हो सकते हैं आपके पास। तो जो टारगेट आपने लिया हुआ है वो तो आपका अचीव होता हुआ दिखाई दे रहा है, लेकिन एक बात ध्यान रहे कि 20 साल में पैसे की वैल्यू काफ़ी कम हो जाएगी, तो उस हिसाब से आपको समय के साथ investment अमाउंट को और बढ़ाना चाहिए। आप हो सके तो स्टेप अप करें, हर साल आप अपने investment अमाउंट को बढ़ाते रहें। तो आपको जो मैंने बताया कि आप करीब two crore fifty two lakh rupees इकट्ठा कर सकते हैं 20 साल में, लेकिन मैं आपको बता दूं कि यदि मैं 6% का इन्फ्लेशन मानकर चलूं तो 20 साल के बाद दो करोड़ बावन लाख रुपए जो हैं उसकी वैल्यू आज के लगभग 78 लाख के आसपास रहेगी। इसके लिए आ, आपको अपने investment अमाउंट को समय-समय पर बढ़ाना चाहिए और हो सके तो आप स्टेप अप करें, यानी कि हर साल आप इसे बढ़ाते जाएं ताकि आप ढाई करोड़ नहीं बल्कि और भी बड़ी राशि इकट्ठा कर सकें और ये आपको हेल्प करेगा रेगुलर जो आप विड्रॉ करना चाहते हैं उसके लिए। और साथ में एक राय ये भी है कि अभी तो टाइम बहुत है अपने पास, लेकिन जब आप गोल के आसपास हों उस वक्त पर आप डाइवर्सिफाइड इक्विटी फंड्स या प्योर इक्विटी फंड्स के मुकाबले आप कुछ हाइब्रिड फंड्स में इन्वेस्ट करें ताकि आपका रिस्क थोड़ा कम हो जाए। पर यह बहुत बात की बात है, फिलहाल के लिए डेफिनेटली ग्रोथ के लिए आपको इक्विटी फंड्स में इन्वेस्ट करना चाहिए। और बस जो मैंने कहा कि आप समय के साथ investment अमाउंट को बढ़ाते रहें। एक बात और कहूँगा आपको कि आपने फंड्स बहुत सारे ले लिए हैं और हालांकि फंड सभी अच्छे हैं, लेकिन हो सके तो आप कम स्कीम रखिए अपने पोर्टफोलियो में। जैसे आपने फ्लेक्सी कैप में दो फंड्स रखे हुए हैं, आपके पास में स्मॉल कैप भी दो हैं, तो हो सके, बल्कि मैं तो कहूँगा कि स्मॉल कैप में तो एक्सपोजर आप फ़िलहाल कम कर लें तो बेटर होगा। और आप इस वक्त पर पराग पारिख फ्लेक्सी कैप फंड में थाउजेंड कर रहे हैं, उसमें बल्कि आप ऐड कर दीजिए अमाउंट को और S B I small cap fund में एस I P cancel कर लें। निप्पॉन इंडिया स्मॉल कैप में टू थाउजेंड आप ऑलरेडी कर ही रहे हैं तो वो बेहतर होगा। बाकी वैसे फंड सभी अच्छे हैं, ये सिर्फ मैंने एलोकेशन के हिसाब से आपको बताया है। All the best to you. बढ़ते हैं आगे और लेते हैं अगला सवाल जो पूछा है बीरालाल देबार्मा ने। और बीरालाल जी, आपने कुछ फंड्स और अपना जो पोर्टफोलियो शेयर किया है और आपने कहा है कि एक साल से यूट्यूब पर आप मेरा ये जो चैनल है उसको देख रहे हैं, बहुत अच्छी बात है, धन्यवाद आपका। और फोर्टी एट ईयर्स की आपकी एज है, आप एक्स आर्मी मैन हैं, वंडरफुल, स्टेट ऑफ त्रिपुरा से हैं आप और 15 इयर्स में दो करोड़ का कॉर्पस आपको इकट्ठा करना है। मंथली ट्वेंटी सेवन थाउजेंड रुपीज़ आप इन्वेस्ट करना चाहते हैं। अभी आपके पास में जो फंड्स हैं वो हैं S B I small cap fund, S B I blue chip fund और H D F C flexi cap fund. इनमें आप तीन साल से इन्वेस्ट कर रहे हैं और अभी आपके पास में और हैं जो अभी नए फंड आपने ऐड किए हैं, H D F C large and mid cap fund, H D F C mid cap opportunities fund, Nippon India growth fund, Nippon India multi cap fund, Kotak small cap fund और I C I C Prudential U S blue chip fund. और अभी पोर्टफोलियो की वैल्यू आपकी है one lakh sixty eight thousand और ट्वेंटी फोर थाउजेंड पर मंथ आप इन्वेस्ट कर रहे हैं एस I P के माध्यम से। फंड्स आपके पास सब अच्छे हैं, लेकिन फंड्स बहुत सारे इकट्ठा हो गए हैं, तो थोड़े फंड्स आपको कम करने चाहिए, ये मेरी राय है। अगर आप total twenty four thousand rupees per month कर रहे हैं तो आपका यदि S B I small cap fund में फाइव थाउजेंड रुपीज़ है तो वैसे ही वो आपका ट्वेंटी परसेंट से ज़्यादा एलोकेशन हो रहा है स्मॉल कैप में। फिर ये कोटक स्मॉल कैप फंड को ऐड करने की आपको ज़रूरत नहीं है। मेरे हिसाब से आप इसमें एस I P बंद कर सकते हैं और इस अमाउंट को आप H D F C flexi cap fund में ऐड कर सकते हैं। हालांकि फंड्स बहुत ज़्यादा हैं लेकिन सभी फंड्स अच्छे हैं, तो एक फंड पर मैंने आपको राय दी है कि उसमें से आपको एग्जिट करना चाहिए और H D F C flexi cap fund में अमाउंट को ऐड करना चाहिए। बाकी फंड्स में आप बने रह सकते हैं फ़िलहाल के लिए, लेकिन समय समय पर रिव्यू करते रहें पोर्टफोलियो को और जब आपको लगे कि फंड परफॉर्म नहीं कर रहे हैं, तब आप बिल्कुल पोर्टफोलियो को रीबैलेंस कर सकते हैं और एक स्कीम से दूसरे स्कीम में स्विच कर सकते हैं। अब बात करते हैं कि यदि चौबीस हज़ार रुपया महीना निवेश कर रहे हैं और one lakh sixty thousand rupee जो आपने बताया इकट्ठे हो गए हैं तो कितना पैसा बन पाएगा? तो ट्वेल्व परसेंट के सी ए जी आर पर भी मैं देखूं तो आप एक करोड़ तेईस लाख रुपए इकट्ठा कर सकते हैं पंद्रह साल में। आपका टारगेट है दो करोड़ का, तो मेरी राय ये है कि आप investment अमाउंट को थोड़ा बढ़ाइए, यानी कि लमसम मत बढ़ाइए, इस वक्त पर कोई प्रॉब्लम नहीं है। पर अगर आप आ, हर साल बढ़ाते रहते हैं, मान लीजिए हम टेन परसेंट से स्टेप अप करते हैं, तो आपके यहाँ पर आ, दो करोड़ सात लाख रुपए इकट्ठा हो सकते हैं पंद्रह साल में। तो बस यही है कि थोड़ा सा बदलाव पोर्टफोलियो में और साथ ही समय के साथ investment अमाउंट को आपको बढ़ाना है। All the best to you. अगला सवाल जो मैं ले रहा हूँ ये पूछा है सोनू कुमार गुप्ता ने। सोनू, आपने बताया कि आपकी एज है ट्वेंटी एट ईयर्स की और 18 से 20 साल के लिए आप इन्वेस्ट करना चाहते हैं। Mahindra Manulife small cap fund में twenty thousand rupees, Quant flexi cap fund में ten thousand, Quant momentum fund में ten thousand, Axis manufacturing fund में ten thousand, Edelweiss small cap fund में five thousand, Nippon India small cap two fifty index fund में ten thousand, Motilal Oswal mid cap fund में fifteen thousand, Motilal Oswal small cap fund में ten thousand, Kotak multi cap fund में फिफ्टीन थाउजेंड और ICICI Prudential Nasdaq hundred fund में फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज़। और ये सब है आपका लमसम investment. और आपने कहा है कि आ, मैं अपने टारगेट के अकॉर्डिंग टू इयर्स में सारे investment करूंगा, तो बिल्कुल, लेकिन आपका टारगेट जो है वो है, मान लीजिए अठारह से बीस साल कह रहे हैं, मैं बीस साल मान लूँ तो बीस साल में दो करोड़ का आपका टारगेट है। तो ये सारा investment है आपका लमसम में, तो total one lakh twenty thousand rupees यदि ट्वेल्व परसेंट के सी ए जी आर पर ग्रो होते हैं तो ट्वेंटी ईयर्स में बन सकते हैं ये eleven lakh fifty seven thousand rupees. तो आपका टारगेट तो बहुत ज़्यादा है और ये तो खैर आप लमसम की बात कर रहे हैं, बट आपको SWP करनी चाहिए। तो ये जो आपने one lakh twenty thousand rupees इकट्ठा किए हैं, इसके साथ साथ आप यदि मान लीजिए कि फ़िलहाल ten thousand rupees per month की SWP करते हैं और साथ में टेन परसेंट से आप हर साल स्टेप अप भी करते हैं, तो ये एक लाख बीस हज़ार रुपये और प्लस दस हज़ार रुपये महीने की SWP शुरू कर रहे हैं, टेन परसेंट से स्टेप अप, तो करीब फिर दो करोड़ रुपये आपके पास इकट्ठा हो सकता है। तो आप SWP भी शुरू कीजिए लमसम के साथ साथ। और दूसरी बात मैं कहूँगा कि हालांकि कैलकुलेशन करने के लिए मैंने बता दिया कि इस तरह से दो करोड़ रुपए के आसपास इकट्ठा हो सकते हैं, लेकिन दो करोड़ से आपका बीस साल के बाद काम नहीं चलेगा, क्योंकि इन्फ्लेशन की वजह से पैसे की वैल्यू कम हो जाती है। तो इस वक्त पर टेन थाउजेंड, ट्वेल्व थाउजेंड जो भी हो सके उससे आप SWP की शुरुआत कर सकते हैं, लेकिन समय समय पर आप investment अमाउंट को बढ़ाते रहें ताकि आप बड़ी राशि इकट्ठा कर सकें, क्योंकि दो करोड़ की वैल्यू अगर मैं बताऊँ आपको सिक्स परसेंट का इन्फ्लेशन मानकर चलें हम लोग तो दो करोड़ की वैल्यू आज से बीस साल के बाद आज के लगभग सिक्सटी टू लाख के आसपास होगी। तो इसके लिए ज़रूरी है कि समय के साथ आपको investment अमाउंट को बढ़ाना चाहिए ताकि इन्फ्लेशन को बीट करते हुए आप एक बड़ी राशि इकट्ठा कर सकें। All the best to you. साथ ही आपने कहा है कि आपको तीन फंड से एग्जिट करना है, कहाँ से करना चाहिए। इस वक्त पर स्मॉल कैप की वैल्यूएशन एक्सपेंसिव है, तो आप Mahindra Manulife small cap fund से एग्जिट कर सकते हैं, वो एक हो सकता है। और दूसरा स्मॉल कैप में भी आपके पास में ज़्यादा स्मॉल कैप फंड है, आप यहाँ पर एक स्मॉल कैप फंड से भी एग्जिट कर सकते हैं। आपके पास एडलवाइज स्मॉल कैप फंड भी है, Nippon India small cap 250 index fund है। आप एडलवाइज स्मॉल कैप फंड से एग्जिट कर लें तो इससे निकल जाएं। उसके बाद आपके पास मोतीलाल ओसवाल भी है, तो आप एक स्मॉल कैप फंड और एक आ, या दो स्मॉल कैप फंड मैंने आपको सजेस्ट किए जहां से आप एग्जिट कर सकते हैं। आपने बल्कि तीन स्कीम पूछी हैं, तो आप एक काम कीजिए, I don't know क्या वजह है इसकी तीन फंड से निकलने की, और क्योंकि अमाउंट भी अलग अलग है तो ये भी थोड़ा सा पता नहीं आप क्यों पूछना चाह रहे हैं। लेकिन इसके अलावा यदि एक और फंड से निकलना है तो मैं कहूँगा कि आप Nippon India small cap fund से भी एग्जिट कर लीजिए। तो तीन फंड से आप एग्जिट करना है, लेकिन कहाँ इन्वेस्ट करेंगे इस अमाउंट को? तो इस अमाउंट को आप लार्ज कैप में इन्वेस्ट करें इस वक्त पर तो बेहतर होगा। जैसे क्वांट फ्लेक्सी कैप फंड है, इसमें आप अमाउंट बढ़ा सकते हैं। साथ ही आपके पास में कोई अलग से लार्ज कैप फंड नहीं है, मैं कहूँगा कि आपको बल्कि काम करना चाहिए, इसको यहाँ आप मत ऐड कीजिए। आप एक Nifty fifty equal weight index fund अपने पोर्टफोलियो में शामिल कीजिए। तो ICICI Prudential Nifty fifty equal weight index fund या Aditya Birla Sun Life Nifty fifty equal weight index fund को आप कंसिडर कर सकते हैं। अब लेते हैं आज का आखिरी सवाल जो पूछा है भेरू सिंह ने। भेरू सिंह, आपने बताया है कि पाँच साल के बच्चों के लिए पंद्रह से बीस साल के लिए आपको इन्वेस्ट करना है SIP के माध्यम से, और कौन से फंड्स अच्छे रहेंगे आप जानना चाहते हैं। पचास लाख का आपका टारगेट है, तो देखिए पचास लाख रुपए इकट्ठा करने हैं बीस साल में, तो पहले बताता हूँ कितना अमाउंट आपको इन्वेस्ट करना चाहिए। तो यदि आप पाँच हज़ार पाँच सौ रुपये महीना निवेश करते हैं तो ट्वेल्व परसेंट के सी ए जी आर पर आप बीस साल में पचास लाख की उम्मीद रख सकते हैं। लेकिन पचास लाख की वैल्यू आज से बीस साल के बाद में पचास लाख नहीं रहेगी, बहुत कम हो जाएगी। तो मेरी राय यह है कि इस वक्त पर आप पाँच हज़ार या उससे ज़्यादा जो भी निवेश कर सकते हो उससे शुरुआत करें और साल दर साल अपने investment अमाउंट को बढ़ाते भी रहें, ये बहुत ही ज़रूरी है। अब आते हैं स्कीम पर, तो क्योंकि लंबा नज़रिया है, आ, लेकिन शुरुआत इस वक्त पर आप कर रहे हैं जब मार्केट में अच्छी खासी तेज़ी हमने देखी है, तो मैं कहूँगा कि आप एक काम कीजिए, इस वक्त एक large cap fund Nifty fifty equal weight index fund जैसे Aditya Birla Sun Life Nifty fifty equal weight index या फिर ICICI Prudential Nifty fifty equal weight index, इस तरह के फंड में आप एसआईपी कीजिए। तो यदि आप डिपेंड करता है कितनी स्कीम में इन्वेस्ट कर रहे हैं, तो मैं मान के चलता हूँ कि आप दो स्कीम ले रहे हैं, तो एक तो आपके पोर्टफोलियो में ये स्कीम रहेगी जो कि एक लार्ज कैप पैसिव फंड है। दूसरा फंड एक आप फ्लेक्सी कैप ले सकते हैं और फ्लेक्सी कैप में आपके पास कई चॉइसेस हैं। आप अगर मान लीजिए जो इंडेक्स फंड है, लार्ज कैप इंडेक्स फंड, वो आप Aditya Birla Sun Life Nifty fifty equal weight index fund ले रहे हैं, तो आप फिर फ्लेक्सी कैप में ICICI Prudential flexi cap fund को चुन सकते हैं। तो एक फ्लेक्सी कैप फंड और एक लार्ज कैप पैसिव फंड, इन दो फंड्स के साथ आप investment की शुरुआत कर सकते हैं। All the best to you. तो आज इस video में मैंने आपके कुछ प्रश्नों के उत्तर दिए और मुझे उम्मीद है ये जानकारी आपको ठीक से समझ में आ गई होगी। आपके जो भी सवाल या सुझाव हों आप इसी तरह से कमेंट बॉक्स में पोस्ट करते रहें और इसी के साथ मुझे दीजिए इजाज़त। अगले video में फिर आपसे मुलाकात होगी। Thank you. जय हिंद।
Mutual Fund निवेश बाजार जोखिमों के अधीन है। योजना से संबंधित सभी दस्तावेजों को ध्यान से पढ़ें।